सर्च एड्स भी बनानी आ गई, वीडियो एड्स भी बनानी आ गई और डिस्प्ले एड्स भी बनानी आ गई। तो अब तो हम एक्सपर्ट हो गए Google AdWords में और Freelancing वेबसाइट के ऊपर पैसे कमाना शुरू करने लगे। लेकिन ठहरिए, एक ऐसी ऑप्शन और फंक्शन Google AdWords का रहता है कि जो पाकिस्तान में अभी हम यूज़ नहीं करें क्योंकि अवेलेबल नहीं है, लेकिन internationally this function is being used a lot और आपको इतनी जॉब्स मिलेंगी Freelancing वेबसाइट्स के ऊपर इस पर्टिकुलर फंक्शन के रिलेटेड। वो फंक्शन क्या है? गूगल ने रिसेंटली एक ऐसी चीज़ इंट्रोड्यूस की अपनी एड्स फॉर्मेट के अंदर कि जिसको यूज़ करके आप अपनी कंपनी की प्रोडक्ट्स सेल कर सकते हैं या सर्विसेज सेल कर सकते हैं गूगल के सर्च नेटवर्क को यूज़ करके। वो किस तरीके से होता है? गूगल जो है वो आपकी प्रोडक्ट की लिस्टिंग दिखाता है। जैसे अगर हम इंटरनेशनली किसी वेबसाइट की बात करें तो सबसे मोस्ट कॉमन वेबसाइट पूरी दुनिया में शॉपिंग की कौन सी है? Amazon dot com. और अमेज़न डॉट कॉम एक प्रोडक्ट किस तरीके से आपको शो करा रहा होता है? प्रोडक्ट की पिक्चर होती है, नीचे उस प्रोडक्ट का टाइटल होता है, डिस्क्रिप्शन होती है और फिर प्राइस दी हुई होती है। यही मॉडल गूगल भी यूज़ करता है Product Listing Ads के लिए। जी हाँ, Product Listing Ads वो वाली एड्स हैं कि जिसके अंदर आपका जो सर्च रिजल्ट आ रहा होता है उसके अंदर आपकी एड्स अपीयर हो रही होती हैं प्रोडक्ट की फॉर्म में। पिक्चर है, नीचे टाइटल दिया हुआ है और साथ प्राइसेस दी हुई हैं। अब this is actually a new way Google is trying to promote e commerce, यानी कि ई बिजनेसेस को एक और ऑप्शन दे दी एड्स चलाने के लिए कि भाई एक तो होगी ना डिस्प्ले ऐड, लेकिन सर्च एड्स जो हैं उसके अंदर भी हम आपकी पिक्चर को इंटीग्रेट करते हैं बड़ा लिमिटेड कैपेसिटी के अंदर। और जब किसी ने सर्च किया इस पर्टिकुलर जॉगर को जिसका नाम एयर जॉर्डन है, तो नीचे एक तो लिंक्स आ गए डिफरेंट, जिस तरह हमारे पाकिस्तान के गूगल में भी आते हैं कि कुछ एड्स दी हुई होती हैं वर्ड की फॉर्म में, फिर नीचे जो है वो लिंक आ रहे होते हैं, वैसे लिंक आ गए। लेकिन उसके साथ साथ ज़रा टॉप पे देखें, आपको कुछ प्रोडक्ट की पिक्चर्स नज़र आ रही हैं और साथ उनकी प्राइसेस भी नज़र आ रही हैं। अब ये उन क्लाइंट्स ने जिन्होंने गूगल को पैसे पे किया आ, कि भाई हमारी पर्टिकुलर प्रोडक्ट की लिस्टिंग चलाओ, जब भी कोई ये कीवर्ड टाइप करे तो ये यहाँ उनके सामने ये वाली एड अपीयर हो। लेकिन यहाँ एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है, गूगल कीवर्ड्स को यूज़ नहीं कर रहा होता इन पिक्चर्स को दिखाने के लिए, वो खुद ब खुद जज कर रहा होता है कि आपने जो पिक्चर दी है और साथ आपने टाइटल दिया है आ, वो कब दिखाना है और किस पर्टिकुलर कीवर्ड के साथ उसको अटैच करके दिखाना है। पाकिस्तान के अंदर अभी ये वाला फंक्शन अवेलेबल नहीं है, इसी वजह से आपको पाकिस्तान के गूगल में कभी भी इस तरह की एड्स जो हैं वो नज़र नहीं आएंगी। इंटरनेशनली ये बहुत कॉमनली यूज़ हो रहा है क्योंकि गूगल का सबसे बड़ा नेटवर्क है सर्च इंजन का, और गूगल सर्च नेटवर्क को यूज़ करके बहुत सारी कंपनियां अपनी प्रोडक्ट्स जो हैं वो डिस्प्ले कर रही होती हैं यूज़र्स के सामने। लेकिन ये Google AdWords के थ्रू नहीं हो रहा होता, ये हो रहा होता है गूगल मर्चेंट अकाउंट के थ्रू। आप DigiSkills के बाकी Courses के अंदर गूगल मर्चेंट अकाउंट के बारे में डिटेल में भी पढ़ेंगे। मैं भी अगले चल के कुछ सेशंस के अंदर आपको दिखाऊंगा और सिखाऊंगा कि अकाउंट कैसे क्रिएट होता है, किस तरीके से चीज़ें जो गूगल मर्चेंट अकाउंट से हैंडल हो रही होती हैं। लेकिन दो चीज़ें जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं इस तरह की ऐड चलाने के लिए, number one the account on Google Merchant and the second one is actually the landing page. ये लैंडिंग पेज वो है कि पीछे बैक एंड पे आपने एक अपनी वेबसाइट अटैच की हुई है। जब भी कोई आपकी पिक्चर पे क्लिक करेगा तो आपका जो यूज़र है वो आपकी वेबसाइट पे चला जाएगा जहां स्टोर है और वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट एग्जिस्ट करती है कि जिसकी ऐड आपने उस पर्टिकुलर यूज़र को दिखाई है। क्लाइंट से आपकी बात हो रही है और अब क्लाइंट आपको कहते हैं कि भाई ठीक है, आपने मुझे बता दिया कि मेरी पर्टिकुलर जो project रिक्वायरमेंट है उसके लिए Product Listing Ads जो हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही, मुझे ज़रा बताओ कि और इससे बेहतर क्या रीज़न है कि जिसकी वजह से मुझे Product Listing Ads को इस्तेमाल करना चाहिए। उसमें ज़रा थोड़ी सी नज़र डालते हैं कि क्यों आप और कब आप Product Listing Ads को यूज़ कर रहे होते हैं। सबसे पहले जो उनका सबसे बड़ा फ़ायदा है इस इस टाइप की ऐड का वो ये है कि you are actually getting better information about your actual consumer. आप उसको डिजिटली और ग्राफिकली एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट दिखा रहे हैं और वो डायरेक्ट लेके जा रहा है वेबसाइट के ऊपर कि जहां वो प्रोडक्ट एग्जिस्ट करती है, तो क्लिक थ्रू रेट भी आपका बेहतर होगा और आपके पास information about that particular customer भी ज़्यादा रिसीव हो रही होगी। सेकंड के अंदर जो पॉइंट है वो है कि you this particular ad is actually equal to better leads, यानी कि आपकी जो लीड्स हैं वो अच्छे तरीके से जनरेट हो रही होंगी, क्योंकि अगेन इसके अंदर एक तो प्राइस भी मेंशनड है, आ, उस प्रोडक्ट का नाम भी मेंशनड है, उस प्रोडक्ट की पिक्चर भी मेंशनड है और क्लिक करते साथ ही आप डायरेक्ट उस पेज पे जा रहे हैं जहां वो प्रोडक्ट एग्जिस्ट करती है। और लास्ट के अंदर टारगेटिंग की जो ऑप्शन है वो बड़ी एक्सेलेंट तरीके से गूगल आपको प्रोवाइड कर रहा होता है। वो आप टारगेट करके अपनी एड्स दिखा रहे होते हैं यूज़र को, अलॉन्ग विद कि जब किसी ने उसको सर्च किया और सर्च करने के बाद similar keywords related search appear होती हैं तो वो प्रोडक्ट भी सामने आ जाती है कि भाई मैंने जॉगर खरीदना है तो जॉगर की पिक्चर सामने आ गई कि ये जॉगर की पिक्चर है, ये वेबसाइट इतने की बेच रही है, ये वाली वेबसाइट इतने की बेच रही है, इट्स अप टू यू कि आपने किस पे क्लिक करना है। और फिर यूज़र उस पर क्लिक करता है और फिर वेबसाइट के ऊपर वो आ, जाता है जहां वो प्रोडक्ट एग्जिस्ट करी होती है। तो दोस्तों इस सेशन के अंदर Product Listing Ads के ऊपर हमने थोड़ी सी बात की। अब ये एड्स आपको शायद पाकिस्तान में भी इमीडिएटली आपको प्रोडक्ट्स ना मिलें, लेकिन इंटरनेशनल प्रोडक्ट्स बहुत ज़्यादा आपको मिल रहे होंगे और लोग आपको कह रहे होंगे भाई हमारी वेबसाइट को प्रमोट करो बाय प्रमोटिंग आवर प्रोडक्ट्स, और फिर वो आपको करना पड़ेगा। तो इनको ज़रा समझिए, अगले सेशन में चल के गूगल मर्चेंट अकाउंट के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा और उसको फिर हम चल के सीखेंगे।